हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
साथियों नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे HRMS के द्वारा leave encashment को कैसे भरेंगे। leave encashment के ऑप्शन को आपके HRMS में ही जोड़ दिया गया है और इस वीडियो में पूरा प्रोसेस जानेंगे कि HRMS से ही ऑनलाइन हम अपने leave encashment form को कैसे भरेंगे, कैसे उसको फिलअप करेंगे और किस तरीके से हम अपनी छुट्टी और पास को उसमें लिंक करेंगे। जानते हैं इस वीडियो में। आइए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। leave encashment को भरने के लिए आपको अपने HRMS में लॉगिन हो जाना है। इसके बाद leave मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पर आएंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर leave encashment वाला ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन ही यहाँ पर दिखाई देगी और यहाँ पर आपकी जो date of joining, date of retirement, यह सब इस पर दिख रही होगी। अब leave balance as on date, आज की डेट में यानी जो जब आपने फॉर्म खोला है उस समय आपकी जितनी LAP होंगी यहाँ पर जो है यहाँ पे दिखाई दे रही होंगी। और अब आपके पास 90 से ज़्यादा यानी कि 90 LAP से कम नहीं होनी चाहिए, तभी आप leave encashment का फॉर्म भर सकते हैं। Number of leave encashment already availed, यदि आप पहले इससे पहले कभी आपने अपनी पूरी सर्विस काल में कभी आपने leave encashment लिया है तो कितनी बार लिया है उनकी संख्या यहाँ पर लिखना है, और यदि आपने अभी तक एक भी बार नहीं लिया है तो यहाँ पर जीरो लिखना है। जैसे ही आप देखिए यहाँ पर हम एक लिख कर देखते हैं तो यहाँ पर जैसे ही हम एक लिखते हैं तो आपको इन में से जो आठ यहाँ पर कॉलम दिए गए, ईयर दिए गए हैं, आप इनमें से किस सन में आपने लिया है वह इसमें टिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए leave encashment बैलेंस, आप एक यदि आपने पहले ले चुका है तो आपको पांच बार leave encashment और मिलेगा। यहाँ पर यदि आप दो भरते हैं तो आप यहाँ पर देख सकेंगे तो यहाँ पर आपके चार बार आप leave encashment और ले सकेंगे। यानी कि यदि आप पहली बार भर रहे हैं तो आप इस पर जीरो लिखेंगे, फिर आपको यहाँ पर कोई भी टिक करने की आवश्यकता नहीं होगी। इसके बाद select block year for leave encashment, आप किस सन में ले रहे हैं तो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो आप इसी सन में ले रहे हैं और आप इकतीस आठ दो हज़ार पच्चीस तक इसको फिर दोबारा से नहीं भर पाएंगे, यानी कि इसकी वैलिडिटी जो है आपकी दो साल की होती है। इसके बाद आप देखेंगे leave day, leave day to be encashed, आप अधिकतम दस दिन का पैसा ले सकते हैं, इससे ज़्यादा का नहीं ले सकते। आप इससे कम का भर सकते हैं लेकिन दस से ज़्यादा का नहीं भर सकते। एक बार कोशिश करते हैं इसमें भरने की, जैसे मैं इसमें बीस भरता हूँ, जैसे बीस भरा मैंने तो यहाँ पर देखिए लिख के आ गया max ten leaves can be encash, यानी दस से ज़्यादा इसमें आप भर ही नहीं सकते। अब आपको जो आपका पास है और आपकी जो LAP है, जो सैंक्शन LAP online करवाई गई है, उसी को आप इसमें लिंक करेंगे। तो सबसे पहले CL या LAP जो आपने लिंक कराई है उसको हम यहाँ पर ये जो लिंक वाला निशान दिखाई दे रहा है चैन वाला, इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपने जितनी भी आपने छुट्टी सैंक्शन कराई है तो वह इस पर दिखाई दे जाएंगी। और आप जिस छुट्टी में, जिस पास में आप घूमने गए थे छुट्टी लेकर, उसको, उसको आप सिलेक्ट कर देंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पर देखिए आपकी छुट्टी यहाँ पर लिंक हो गई है। यहाँ पर ये निशान के बगल में भी एक बुक का निशान आ जाएगा, इसका मतलब आपकी छुट्टी यहाँ पर लिंक हो चुकी है। अब इस इसी प्रकार हम लिंक पास को भी लिंक करेंगे। तो यहाँ पर हम जो चैन का निशान है इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जितने भी पास लिए होंगे वो यहाँ पर सारे दिखाई देने लग जाएंगे। तो आपने जो पास लिया है उसको जो है यहाँ पर टिक करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो आपके पास देखिए दोनों आपके ऑप्शन में एक बुक का निशान आ गया, इसका मतलब आपकी जो है छुट्टी और पास दोनों इसमें लिंक हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पर चेक करना है और इसके बाद आप, आपको यह छुट्टी अपने डीलिंग क्लर्क को भेजनी है। यहाँ अपने जो आपकी डीलिंग क्लर्क है यानी कि जो आपका बाबू रहता है उसको भेजनी है, या आप अपने जो है जो आप जिससे छुट्टी करवाते हैं आपका जो सुपरवाइजर है उसको भी भेज सकते हैं, तो वह भी आपके जो है डीलिंग क्लर्क को ही भेजेंगे। जैसे आपके यूनिट में चलता है उस तरीके से आप देखें, आप इंचार्ज को भेजेंगे, अपने जो सुपरवाइजर है उनको भेजेंगे, तब भी वो अपने डीलिंग क्लर्क को ही फॉरवर्ड करेंगे, या यदि आप, आप अपने खुद से भी कर सकते हैं अपने डीलिंग क्लर्क को फॉरवर्ड। यहाँ पर आप डीलिंग क्लर्क का नाम लिखेंगे या अपने सुपरवाइजर का नाम लिखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे उनका नाम यहाँ पर आ जाएगा। और आप जैसे ही यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन को सबमिट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप leave encashment का फॉर्म बहुत ही आसानी से भर सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको यह वीडियो समझ में आया होगा। यदि आपका फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में जाएं, अपना सवाल लिखें, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब देने की। मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।